सुबाश इंगलिश स्कुल की डिजिटल क्लास में आप सबका स्वागते कक्षा 3, विशय, हिंदी, पाट, छे, जिसका नाम है साहसी वल्लब इसमें वल्लब भाई पर्टेल की बारे में बताया गया है कि उन्होंने अपने साहसे किस प्रकार वहाँ पर होने वाली समस्या को हल किया था उसी के बारे में इसमें बताया गया था कि हमें भी सरदार वल्लब भाई पर्टेल की तरही साहसी बनना चाहिए और उन्होंने जिस प्रकार सत्रता संग्राम में अपना योगदान दिया उसके बारे में भी इसमें बताया गया है बात पुरानी है गुजरात के गाउं में वल्लब नाम का एक बालत रहता था वल्लब को पढ़ने का बहुत शोग था पार्शाला गाउं से दूर थी और वहाँ जाने का रास्ता भी उबरखाबर था वल्लब उसी रास्ते से प्रतितिन पार्शाला जाता था अब इसमें वल्लब के बारे में बताया गया था कि इसमें वो गुजरात के गाउं में रहते थे जिसका नाम था वललब को पढ़ने का बहुत ही शोग था लेकिन जहां वो पढ़ने जाते थे पारशला वो उनकी गाउन से दूर थी और वहा जाने का जो रास्ता था वो बहुत ही उबर खाबर था पत्रीला था वल्लब उसी रास्ते से हमेशा पार्शाला जाता था एक दिन की बात है वल्लब अपने सातियों के साथ पार्शाला जा रहा था तब ही उसके पेर में नुकिला पत्थर लगा पेर में चोट लगने से रक्त बहने लगा एक दिन की बात बताई गए इसमें कि वल्लव अपने सात्यों के साथ पाशला पढ़ने के लिए जा रहे थे तब ही रास्ते में उनके पेर में एक नुकिला पत्थर लग गया था जिसके कारण उनके पेर में चोट लगी थी और चोट लगने से रक्त बने लगा था आपको इस चित्र में दिखाई दे रहा है, ये वल्लवे, इनके पेर में चोट लगी है, ये पाटशला, ये अपने सात्यों के साथ पाटशला जा रहे हैं अपनी चोट की परवा ना करते हुए, उसने निश्य कर लिया कि आज वह इस नुकीले पत्थर को निकाल कर फेक देगा वह पत्थर निकालने का प्रियास करने लगा, पत्थर इतनी आसानी से निकल ही नहीं रहा था पर वल्लब कहां हार मानने वाला था, वह उसे निकालने में लगा रहा, उसका शरीर पसीने से तरबदर हो गया तो जब उसको चोट लगी थी तो उसमें अपने चोट की परवा नहीं की और उस पत्थर को निकालने का निश्य उसने कर लिया था उसने सोचा कि आज तो मैं इस पत्थर को निकाल करी रहूँगा और वह उस पत्थर को निकालने का प्रयास करने लगा पत्थर बहुती अंदर था तो वह निकल नहीं पा रहा था लेकिन फिर भी वल्लब ने हार नहीं मानी और उसे निकालने में लग गया उसका शरीर जो था वो पसीने से पूरा तरबदर हो गया था उसे बहुत ही पसीना आ रहा था लेकिन फिर भी उसने हार नहीं मानी बल्लब के साथ ही उसे अकेला छोड़कर चले गए पर उसने हिम्मत नहारे अंत में उसकी हिम्मत जीत गई पत्थर निकल गया उसने पत्थर को उठा कर सड़क के किनारे फेक दिया तथा खाली कड़े को मिट्टी से भर कर रास्ते को ठीक कर दिया उसके पेर से रक्त बहर आ था आप उसके जो अमित्र थे वो तो उसे चोड़कर चले गए थे लेकिन वल्लब ने अकेले ही साहाज दिखाया और उसने उस पत्थर को निकलने का बहुत प्रयास किया और अंत में वो पत्थर निकल गया क्योंकि उसने अपनी हिमत जुटा रखी थी उसने अपनी हार नहीं मानी थी और जैसे ही वो पत्थर निकला उस पत्थर को उठा कर उसने सडक के किनारे फेट दिया और वहाँ पर जो गड़ा बन गया था उसे मिट्टी से भर कर पूरे रास्ते को उसने ठीक कर दिया था इस भीज उसके पेर से बहुत रक्त बर आता उसके पेर से खुन निकल रहा था वह विद्यालय विलंब से पहुचा गुरुजी ने देर से आने का कारण पूछा वलब ने पत्थर हटाने वाली गटना बताई गुरुजी गदगद हो गए उन्होंने वलब को गले से लगा लिया उसके पेर के अंगुठे पर मरम पट्टी की और बोले बेटा सब लोग रुकावटों से बचकर निकल जाने का आसान रास्ता डूनते हैं परन्तु तुमने रुकावट डालने वाले पत्थर को हटा दिया अब ये सब गटना गटित हुई तो वो विद्याले देर से पहुचा अब गुरुजी ने उसके अध्यापक ने उससे देर से आने का कारण पूचा तब वल्लब ने पत्थर अटाने वाली सारी गटना अपने गुरुजी को बताई गुरुजी को बहुत ही प्रसंदा हुई वो बहुत खुश हुए और उन्होंने वल्लब को क्या किया गले से लगा लिया तब ही उन्होंने उसके पेर के अंगुते पर मरम पट्टी लगाई और उससे बोले कि बेटा सब तो रुकावटों को देखकर चले जाते हैं उससे बचकर निकल जाते हैं लेकिन तुमने बड़ी हिम्मत दिखाई और तुमने उस रास्ते को सही बना दिया अपने को कस्ट था तो भी उसने उस रास्ते को सही बनाया और अकेले उसने प्रियास करके उस रास्ते को सही कर दिया था तब उनके गुरू जी ने उसे शाबवाशी दी आपको इस तरह दिखाई दे रहा है ना ये गुरुजी है ये वल्लब है और ये उसके साथी है तो ये सारी गठना के बारे में इनको बता रहे हैं और गुरुजी भी इसी तरह इनको शाबवाशी दे रहे हैं अब उस रास्ते पर चलने में सबको आसानी रहेगी वह बालक और कोई नहीं सरदार वल्लब भाई पटेल थे लोग उन्हें लोह पुरुष के नाम से जानते हैं वे हमारे देश के पहले ग्रामंत्री बने जिस वल्लब की गटना के बारे में इसमें बताया गया है वो वल्लब का पूरा नाम है सरदार वल्लब भाई पटेल जिन ये लोग लोह पुरुष के नाम से जानते हैं और जो हमारे देश के प्रथम ग्रामंत्री बने थे तो इस पार्ट से हमें सिख्षा मिलती है कि हमें किसी भी मुसीबत को देखकर घबराना नहीं चाहिए बलकि उसका हल दूनना चाहिए हम सोचते ही कि हम अकेले कुछ नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर हम में हिम्मत है तो हम सारी समस्याओं को हल कर सकते हैं जिस प्रकार सरदार वल्लब भाई पटेल ने अपने सास का बरिचा इस पार्ट में दिया है वैसे ही हमें भी मुसीबत में गबराना नहीं चाहिए और उस मुसीबत को हमें हल करना चाहिए अब इस पार्चे संबंदित प्रश्णों को हम हल करेंगे पार्चे जिसका नाम का सासी वल्लब सबसे पहले इसके शब्दारते इसमें पहला है उबर खाबर जिसका आर्थ होता है उचा नीचा अगला है प्रयास इसकारते कोशिश या प्रयत्न विलंब आर्थ है इसका देर गदगर हो जाना इसका मतलब होता है अत्तेदीक प्रसन होना रक्त इसका आर्थ होता है खून तर तर का आर्थ होता है अधीक भीगा हुआ अगला है रुकावट इसका आर्थ है अवरोथ या बाधा अब अगला प्रशने हमारा निम्नलिकित प्रशनों के उत्तर लिखिए इसमें पहला है वल्लब के गाउं से पाठशाला तक का रास्ता केसा था उत्तरे वल्लब के गाउं से पाठशाला तक का रास्ता उबर खाबर था अगला प्रशने शाला जाते समय वल्लब को क्या परेशानी हुई उत्तरे शाला जाते समय वल्लब के पेर में नुकीला पत्थर लगा जिसे पेर में चोट लगने से रक्त बहने लगा अगला प्रशने रास्ते में गड़े नुकीले पत्थर को निकालने का फेसला वल्लब ने क्यों किया उत्तरे क्यों कि वह नुकीला पत्थर आने जाने वालों के लिए रुकावाट बन रहा था इसलिए वल्लब ने उस पत्थर को निकालने का फेसला किया अगला प्रशने वल्लब को विद्याले पहुचने में देर क्यों हुई उत्तरे क्यों कि वल्लब ने रास्ते में पड़े नुकीले पत्थर को निकाल कर फेका तथा खाली गड़े को मिट्टी से भर कर राष्टे को ठीक कर दिया इसलिए उसे विद्याले पहुचने में देर हो गई अगला प्रश्णे राष्टे की गटना को सुनकर गुरू जी ने क्या किया उत्तरे राष्टे की गटना को सुनकर गुरुजी गदगद हो गए उन्होंने वल्लब को गले से लगा लिया अगला प्रश्णे सरदार वल्लब भाई पटेल को किस नाम से जाना जाता है उत्तरे सर्दार वल्लब भाई पटेल को लोह पुरुष के नाम से जाना जाता है अगला प्रशने मरा खाली स्तान बरिये इसमें दो-दो विकल पे उसमें से जो सही विकल पे उसको हमें इसमें बरना है पहला है डेश के गाउं में वल्लब का जन्म हुआ कौनसे गाउं में हुआ गुजरात के या मंदिप देश के तो इसमें आएगा गुजरात गुजरात के गाउं में वल्लब का जन्म हुआ अगला है उसका शरीप पसीने से डेश हो गया क्या हो गया था उसका शरीप तरबदर उसका शरीर पसीने से तरबदर हो गया अगला है अंत में उसकी डेश जीत गई क्या जीत गई हिम्मर अंत में उसकी हिम्मर जीत गई अगला है गुरुजी डेश हो गई क्या हो गई ते गुरुजी गदगद गुरुजी गदगद हो गई अगला प्रशने सही जोडी बनाईए इसमें सही जोडी मिलानियम को नुकीला इसको मिलाएंगे पत्थर से उबर खाबर क्या था रास्ता, पक्की सड़क, सासी वल्लब वगला प्रशने शब्दों को सही क्रम में लिखकर वाक्य बनाईए इसमें उठे सिदे लिखे हुए हैं तो हमें इसको सही क्रम में लिखकर साथक वाक्य बनाना है तो इसका पेला है बालब वल्लब नाम का रहता था एक गाओं में गुजरात के इसका क्रम सही नहीं है हमें इसका सही क्रम बनाना है गुजरात के गाओं में वल्लब नाम का बालब रहता था इसका दूसरा है बने थे ग्रह मंत्री वल्लब भाई पटेल हमारे देश के अगला है लगा लिया गले से गुरुजी ने वल्लब को अगला है उठाकर दिया फे वल्लब भाई ने पथर को अगला प्रशने सही विकल्ब चुनकर लिखिये इसमें भी दो विकल्ब दिये हुए है उसमें से सही वाला मेया पर लिखना है इसमें मात्रा मिस्टेक है तो आपको सही वाली मात्रा इसमें लिखना है इसका पहला है लोग सर्दार पटेल को डेश नाम से जानते हैं पहला दिया हुआ है लोह पूरुष या दूसरा है लोह पूरुष तो किसके नाम से जानते हैं लोह पूरुष जोग Sardar Patel को लोग गुरुष नाम से जानते हैं अगला है गुरुजी देश हटाने वाली गटना सुनकर प्रसन्न हुए ये पत्थर ये पत्थर तो इसमें क्या आएगा पत्थर प आदात ध और र तो गुरुजी पत्थ हटाने वाली गटना सुनकर प्रसन्न हुए अगला ये सरदार पटेल ने डेश न हारी हिमन हिम्मत इसमें आएगा हिमम्मत सरदार पटेल ने हिम्मत न हारी अगला प्रशने नीचे दिये गए शब्दों में से उची सर्वनाम चाट कर खाली इस्तान में बरिये ये इसमें कुछ सर्वनाम शब्द दियो हुए है तो जो जिस वाकि में सही सर्वनाम शब्दे वो हमें लिखना है तो ये शब्दे में, वह, तुम, उसका तो इसका पेला है हेमंत ने संजय से कहा डेश, फुटबाल अच्छा खेलते हो तो क्या आएगा तुम, तुम सर्वनाम शब्द इसमें आएगा अगला है नवीन, इंदोर में रहता है डेश, वहां नोकरी करता है तो क्या आएगा इसमें वह, नवीन, इंदोर में रहता है वह, वहां नोकरी करता है अगला है डेश पत्र लिख रहा हूँ, तो क्या आएगा इसमें मैं, मैं पत्र लिख रहा हूँ, अगला है एक बुढिया थी डेश एक पोता था, तो क्या आएगा उसका, एक बुढिया थी उसका एक पोता था अगला प्रशने निमनलिकित वाक्यों में से सर्वनाम शब्द छाट कर लिखिए अब ये वाक्य दियो होगा है इसमें से जो सर्वनाम शब्द है वो हमें यहाँ पर लिखना है इसका पहला है मैं पुस्तक पढ़ता हूँ तो इसमें सर्वनाम शब्द क्या है मैं अगला है वह अपना काम करता तो इसमें सरुनाम शब्द क्या है वह और अपना अगला है वह अभी दतिया गया है तो इसमें सरुनाम शब्द क्या है वह अगला है उसका भाई स्कूल गया है तो इसमें सरुनाम शब्द है उसका अगला है राम नदी पर गया है वह उसमें तेरेगा तो इसमें सरुनाम शब्द क्या हो गया वह और उसमें तो यह पार्ट आपका यही पर समापत हो गया है जो PDF आपको दिया जाएगा मोबल में उसे आपको अपनी copy में लिखना है और learn करना है धन्यवाद